अगर मैं आपसे कहूँ कि आप न्यूयॉर्क शहर में एक प्रॉपर्टी, वो भी डिजिटली, ठीक है, एक वर्चुअली मतलब डिजिटली आप एक प्रॉपर्टी न्यूयॉर्क शहर में खरीद सकते हो, तो क्या आप मानोगे? देखिए, ये है अपलैंड। अपलैंड ने इस चीज़ को मुमकिन कर दिखाया है कि आप वर्चुअली उस जगह को आप वर्चुअली खरीद सकते हो। अपलैंड में अकाउंट बनाने के लिए आपको कुछ पैसे नहीं लगते, ये बिल्कुल मुफ्त है। पहले आप यहाँ पे साइन अप कीजिए। साइन अप करने के लिए अपना ईमेल आईडी, एक यूज़र नेम सेलेक्ट करिए, फिर ईमेल आईडी डालिए, फिर पासवर्ड डाल के साइन अप कर दीजिए। आपको वेरिफिकेशन ईमेल आएगा आपकी ईमेल पर, आप उसे क्लिक करके वो लिंक को अपना वेरिफिकेशन करवा लीजिए। अब हम अपलैंड की दुनिया में आ चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें एक्सप्लोरर सेलेक्ट करना है। एक्सप्लोरर का काम यह होता है कि वो आपका मैप घूमेगा। देखिए, ये रियल मैप है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। यहाँ पर New York, Los Angeles, California, Nashville, Detroit, ये जितनी भी सिटीज़ हैं यूएसए में, ये सब यहाँ पर इस गेम में इस मैप पर मौजूद है और अपलैंड आपको फ़िलहाल इस सिटीज़ में प्रॉपर्टीज़ खरीदने दे रहा है। तो हम पहले अपना एक एक्सप्लोरर बना लेते हैं। एक्सप्लोरर आपको जैसा चाहिए, जो डिज़ाइन का चाहिए, आप बना सकते हो। एक्सप्लोरर बनाने के बाद अब अभी इसको हमें उतारना है किसी सिटी में। देखिए, अब जैसे एक्सप्लोरर हम बना लेते हैं तो हमें मिलता है 4500 अप एक्स बोनस। ये है अप एक्स, इसे यूपीएक्स नहीं, इसे अप एक्स कहा जाता है। अगर आप मेरा रेफरल यूज़ करोगे तो आप जब अपलैंडर बनोगे, मतलब इसके बाद वाला लेवल, मतलब आपका जब लेवल अप होगा तो आपको 2500 कॉइन्स एज अ बोनस मिलेगा और मुझे भी 2500 कॉइन्स बोनस में मिलेंगे। पर अगर आपकी कोई रेफरल नहीं यूज़ करते हो तो आपको कोई भी किस्म का बोनस नहीं मिलेगा इस गेम में। तो ये है हमारे 4500 कॉइन्स और इसी के साथ हम अभी शुरुआत करेंगे हमारी अपलैंड की जर्नी। ये देखिए N F T to U S D, इसका मतलब है कि हम इस वर्चुअल ज़मीन को हम असल डॉलर्स के लिए बेच सकते हैं और ये मुमकिन कर दिखाया है अपलैंड ने। अभी हमें हमारा अपलैंड, अभी कहीं ना कहीं तो हमें ज़मीन खरीदनी है, राइट। तो देखिए यहाँ पे सबके मिनिमम अमाउंट लिखे गए हैं कि कहाँ पर सबसे सस्ती प्रॉपर्टी है। जैसे डेट्रॉइट में आप देख सकते हो 1530 अप एक्स से शुरू होती है और जितना मैंने वक्त बिताया हूँ इस गेम में उस हिसाब से डेट्रॉइट ही उस हिसाब से डेट्रॉइट ही मुझे सबसे सस्ती सिटी लगी है और इसलिए हम अपनी जर्नी डेट्रॉइट में ही शुरू करेंगे।
देखिए ये, हाँ, ये एक चीज़ है फेयर स्टार्ट एक्ट नाम की। आ, ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। फेयर स्टार्ट एक्ट एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो सिर्फ नए प्लेयर्सों के लिए रिजर्व्ड रहती है। एफ एस ए प्रॉपर्टी सबसे सस्ती प्रॉपर्टीज मानी जाती है इस गेम में। ये है प्रोफाइल हमारी और यहाँ पे हमारा करंट लेवल है विजिटर, स्टेटस है हमारा विजिटर। और हाँ, मेरा जो मेन अकाउंट है उसमें मेरा लेवल है प्रो। विजिटर में आपको लिमिटेशन ये है कि आप प्रॉपर्टी खरीद तो सकते हो पर आप प्रॉपर्टीज़ को बेच नहीं सकते हो। उसके लिए आपको अपलैंडर बनना पड़ेगा और अपलैंडर बनने के लिए आपको चाहिए टेन थाउजेंड अपेक्स कॉइन्स। और वो टेन थाउजेंड अपेक्स कॉइन्स कैसे गेन करना है वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, पर फिलहाल हम बेसिक्स को क्लियर करते हैं। यहाँ पे अलग-अलग आप देख सकते हो स्टेटस है visitor, uplander pro, director, executive, chief executive. Please अपना वीज़ा रिन्यू करते रहना। जब तक कि आप विजिटर हो आपको हर छः दिन में आपका वीज़ा रिन्यू करना रहेगा। छः दिन में नहीं तो भी आप जितनी बार लॉगिन करते हो उतनी बार एक बार रिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। अगर आपका वीज़ा एक्सपायर होता है तो आपकी पूरी प्रॉपर्टीज़ खरीदी हुई चले जाएगी। चलिए यहाँ से शुरू करते हैं जहाँ पे एरो दिखा रहा है, ये है टू थाउजेंड एंड फोर्टी की ज़मीन, थर्टी इसकी साइज़ है और इसमें हमें मंथली रेंट मिलेगा। ये आप देख सकते हो twenty four point six eight, ये एक्चुअली मंथली रेंट है। और अगर हम इसे बूस्ट करते हैं तो थर्टी फोर पॉइंट फाइव फाइव तक के ये जा सकता है। आ, कैसे बूस्ट करना है वो भी मैं आपको बाद में बताता हूँ। अभी हमारे पास है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड कॉइन्स, तो हम इस जगह को बहुत ही आराम से अफोर्ड कर सकते हैं। ओरिजिनल ये जो ज़मीन है मैं आपको वो दिखाता हूँ। ये देखिए, आप स्ट्रीट व्यू पे क्लिक स्ट्रीट व्यू पे क्लिक करके ये देखिए ये घर है, पर हम घर नहीं खरीद रहे हो कि हम ये ज़मीन खरीदे जिसके ऊपर एक घर बना हुआ है। आप अपलैंड में ज़मीन खरीद के उसके ऊपर चीज़ें भी बना सकते हो। अब ये टू थाउजेंड फोर्टी कॉइन्स के लिए मैं ये ज़मीन को खरीदने जा रहा हूँ। इसमें देखिए दो चीज़ होती है, एक होती है मिंटेड और एक होती है अनमिंटेड। अब मिंटेड वो चीज़ होती है जो कि प्रॉपर्टी खरीद ली गई है और उसे मिंटिंग की गई है, मतलब बनाई गई है। अनमिंटेड वो होती है जिसे नहीं खरीदा गया, जैसे ये ज़मीन लाइट ग्रीन है, ठीक है। अब इसको किसी ने कभी खरीदा ही नहीं है। अब हम इसके पहले ओनर बनने जा रहे हैं और इंटरनेट पर इसका सबसे पहला ट्रांजैक्शन होने जा रहा है। तो ये है अनमिंटेड प्रॉपर्टीज जिसे अब हम मिंट करेंगे। ये हो गया हमारा परचेसिंग। यहाँ पे आप देख सकते हो मिंटिंग ऑन द ब्लॉकचेन. अब ये प्रॉपर्टी बन रही है हमारे नाम इंटरनेट पर। अब मैं बन चुका हूं इसका ओनर। ये है मेरा यूजर नेम डिट्रॉइट सेल्स, और हमने one five seven six two Princeton street पर अपनी जमीन खरीद ली है डिट्रॉइट में, यूएसए के शहर में।
अब ये करंटली ओनरशिप मेरी सिक्योर हो रही है ब्लॉकचेन पे। जिस तरह से एग्रीमेंट बनता है ज़मीन का, उसी तरह से ये प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट बन रहा है, जो कि हमारे इस ट्रांजैक्शन को, इस ट्रांजैक्शन का प्रूफ है। अब आप देख सकते हो ये हो चुका है ब्लू। ब्लू का मतलब है कि प्रॉपर्टी हमारी है। जो लाइट ग्रीन होती है उसका मतलब होता है कि वो अनमिंटेड प्रॉपर्टी है, जैसे मैंने बताया। और जो डार्क ग्रीन होती है उसका मतलब है कि किसी ने उसे खरीदा है, जैसे यहाँ पे सनी माइंडेड ने इस प्रॉपर्टी को खरीदा है, अब वो उसे सेल पर रखा है, ठीक है। आप एक और चीज़ नोटिस किए, सनी माइंडेड इस प्रॉपर्टी को बेच रहा है थ्री पॉइंट सिक्स डॉलर्स में, थ्री पॉइंट सिक्स डॉलर्स तकरीबन तीन सौ रुपये के करीब। तो आप सोचिए ये तीन सौ रुपये में बेच रहा है, क्योंकि ये बहुत ही सस्ती प्रॉपर्टी खरीदी हुई, ठीक है। कोई कोई प्रॉपर्टी तो लाखों रुपए में भी बिक रही है। प्रॉपर्टी की साइज के ऊपर हर चीज़ डिपेंड होती है। अब ये हो रहा है हमारी ओनरशिप सिक्योर। ये आपको दिख रहा है पीछे वाइट लैंड है, वो प्रॉपर्टी खरीदी गई है पर कोई अब पर अभी वो ओनर उसे बेच नहीं रहा है, इसलिए वो वाइट है। चलिए बाजू की भी ज़मीनें खरीद ही लेते हैं, हमारे पास जितने कॉइन्स बचे हैं उससे। 2040 की हमें फिर एक ज़मीन मिल रही है। हमने सेकेंड ज़मीन भी देखे मिंट कर रहे हैं हम, इंटरनेट पे बन रही है हमारे नाम से एक प्रॉपर्टी एक और, वही डिट्रॉइट शहर में यूएसए के। और ये हमारा प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जहाँ जहाँ पर हमारी ओनरशिप अभी ब्लॉकचेन पर, इंटरनेट पर सिक्योर हो रही है। हमारा, अगर मैं एकदम सरल भाषा में कहूँ तो हमारा एग्रीमेंट बन रहा है इस प्रॉपर्टी का। चलिए यहाँ पे है क्विक मेन्यू। क्विक मेन्यू पे आप जाओगे तो आपकी जितनी प्रॉपर्टीज है यहाँ पे शो होगी। ये हमारी दो प्रॉपर्टीज है, 520 अभी करंट अपेक्स वैल्यू है हमारी। हमारी एक प्रॉपर्टी की ओनरशिप सिक्योर हो गई है। ये देखिए 2040 में हमने खरीदा इसे। अभी जब मैं व्यू ऑन ब्लॉकचेन करता हूँ तो ये है हमारा प्रूफ कि हमने इस प्रॉपर्टी को खरीदा है। देखिए किस तारीख पर, किस दिन पर, किस वक्त पर ये ट्रांजैक्शन हुआ है, ये यहाँ पर मौजूद है। इसमें कितना सीपीयू यूसेज हुआ है और कितने की मैंने प्रॉपर्टी खरीदा और किसके नाम पे प्रॉपर्टी आई है, ये सब यहाँ पर मेंशन है। और ये आपको ईमेल पर भी इसकी डिटेल्स आ जाएगी। तो अब हमारे टोटल वैल्यू है 4600, जिसमें से 520 हमारे अपेक्स कॉइन्स है, 49 हमें पर मंथ रेंट आ रहा है दो प्रॉपर्टीज से। जितनी अच्छी प्रॉपर्टी रहेगी, जितनी बड़ी प्रॉपर्टी रहेगी, जितनी हाई वैल्यू प्रॉपर्टी रहेगी, उतना अच्छा रेंट आएगा, ये याद रखिए। और अभी 4080 हमारी प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू है। देखिए अब बाजू वाली प्रॉपर्टी भी ब्लू हो चुकी है, मतलब ये दोनों ज़मीन हमारी है। अब इसमें अपलैंडर, अब हमें ये ज़मीन जब बेचना है तो उसके लिए हमें अपलैंडर बनना पड़ेगा, और अपलैंडर कैसे बनते हैं वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कीजिए या हमारे Instagram पर आप आके हमें डीएम कीजिए, वहाँ पे हम आपको क्विक रिप्लाई देंगे।